हे अब्रिबन आज हम कुछ अबजेक्टिव टाइब क्वेशन करने वाले हैं तो क्वेशन नमबर वन है मनुष्य की अंतर नहीत पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है तो ये एक एजूकेशन की डेफिनेशन है तो ये किसने दी है तो ये डी है विवेका ननजी ने तो इसका ऑप्षन सी करेक्ट है क्वेशन नमबर टू है शिक्षा से मेरा अभिप्राए बालक तथा प्रोड के शरीर तथा मन आत्मा से ये सब अगर आएगा न शरीर मन आत्मा तो इसका जो आंसर है वो डी ही होगा ऐसे समझ जाना ठीक है इन्होंने 3H भी दिये है तो 3H क्या है वो आप लोग मुझे प्लीस कमेंट सेक्षन में बताना उसके बाद हमारा question number 3 है शिक्षा एक 3 मुखी प्रक्रिया है तो यह किस ने कहा था तो यह कहा था डूवी ने ठीक है दृद रूवी प्रक्रिया किस ने कहा था वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे question number हमारा 4 है निरपचारिक शिक्षा एक सुवीदा जनक स्थान समय विध्यारतियों के मानसिक्सतर और मनवग्यानिक विध्य को ध्यान में रखकर प्रदान की जाती है किया कतन किसका है तो इससे पहले आप लोग मैंने विडियो डाली हुई है फूचर टीचर वाले प्लेलिस पे उन्मे ने डिफरेंस किया है फॉर्मल ईंफॉरमल और नौन फॉर्मल निरपचारिक शिक्षा ऑपचारिक अनपचारिक और निरपचारिक तो यह बाट प behavior प्लिस आप लोग डिफरेंस चेक कर लेना हमें ऐसी शिक्षा की आवश्यक्ता है जिसमें कोई व्यक्ति अपने पैरों पर खड़ा हो सके तो यह किस ने कहा था तो यह कहा था विबी का नंजी ने उसके बादा मारा question number six है शिक्षा का कारे असहाय प्राने की विकास में सहायता पहुचाना है जिससे वैसुखी नेतिक क कुशल मानव बन सके तो यह कतन किसका है तो यह कहा था जौन डीवी ने उसके बादा मारा है question number seven शिक्षा की मनुष्य की जन्मजाद परवर्तियों का स्वभाविक सरवांगिन और प्रगतिशील विकास है तो यह किस ने कहा था तो यह कहा था पैस्टोलोजी ने और बहु जाती है तो आप इसे अच्छे से करके जाएगा उसके बाद हमारा है question number eight question number eight है समस्त शिक्षा का सच्चा उद्देशे व्यक्तित्व के आदर्श की पूर्ण प्राप्ति है यह आदर्श संतूरित व्यक्तित्व है तो यह कतन किसका था तो यह कतन दिया था फेडरिक ट्र के मेल का अधार है राष्टे अनुशाशन तो यह किस ने कहा था तो यह कहा था डॉक्टर राधा कृष्णन ने ठीक है उसके बाद हमारा है शिक्षा इतनी व्यापक होनी चाहिए जितना की मानव उसमें जो भी शक्तिया है शिक्षा को उन्हें पोश्चित और तुमको कारे के सभी छेत्रों का विवहारी ज्यान प्राप्त करना अवश्चक है सिधानतों के धेरों के धेरों से राष्ट्र का नाश हो रहा है तो यह कतन किसका है तो यह कतन है स्वामी विवेकानन जी का ठीक है उसके बाद हमारा क्वेश्चन नमबर 12 है बीचर ने कहा की सभी सफल कार्यों का अधार तो बीचर ने क्या का है कि सभी सफल कार्यों का अधार क्या है तो नैतिकता थर्टीन्थ है राष्ट्रे एकता के प्रश्ण में जीवन के परतेक वस्तु आ जाती है राष्ट्रे एकता के प्रश्ण की जब बात होती है संस्क्रिति का विकास तो इसका option हो जाएगा डी उसके बाद हमारा question number 15 राष्ट सुरी शिक्षा के चरित्र विकास के उदेशे के समर्थक है तो शिक्षा के चरित्र विकास के समर्थक कौन है तो महात्मा गांदी भी है इसका correct answer है जो हमारा mind से related है question number 17 है शिक्षा के विक्तिकत उदेशे का क्या अर्थ है अगर विक्तिकत उदेशे की बात करें तो इसका ये है कि अपनी शक्तियों योगताओं और शम्ताओं का विकास करना अगर विक्तिकत उदेशे तो बचा अपनी इसाब से जो शक्त क्या है उसकी जो ability है उसके हिसाब से उसका विकास करना ठीक है उसके बाद हम बात करते है question number 18 की समाजिक उदेशे का क्या अर्थ है यहाँ पर बात हो रही है कि समाजिक उदेशे का क्या अर्थ है तो समाजिक उदेशे समाजिकता और नागरिकता की बावना का विक्तिकता की बाव न फिक्सित करना ठीक है तो इसका option है 18 का यह हो जाएगा ठीक है अपने समाज और राष्टर को ही सर्वर पर ही समझना ठीक है बट अगर हम option के point of view से देखें तो मुझे लगता है कि समाजिकता और नागरिता की भावना ना के फिलिग उनके बहावना के उनके उनके नितेर समाजिकता की भावना में है तो इसका और देखें हो सकता है तो जो भी बच्चे के अनुबावु से मिलते हैं वो सब हमारे पाट्टे करम करीकुलम में होता है ठीक है तो option is correct answer question number हमारा जो 20 है तो इन्होंने 20 में पूछा है कि इनिशली कक्षाओ में स्क्षण की इनिशली कक्षाओ यहाँ पर primary की बात हो रही है ठीक है खेल पद्धि का मूल रूप से खेल पद्धि किस पर आधारी थे तो विकास एवं ब्रिद्धी के ठीक है विकास जो बचा बढ़ रहा है ब्रिद्धी तो उसमें किसी सभी ब्रिद्धी हो रही है ठीक है तो यह इसका answer है second 21 का है आगलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए डैश के प्रती हमें सचेथ होना चाहिए तो जो करिकुलर और नौन करिकुलर जो करिकुलर और को करिकुलर एक्टिविटीज होती है उसमें सीखने के बारे में तो यह है जो हमारा इसका option है इसकी according ठीक है यह बीवाला सही है उसके बाद हमारा है question number 22 बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को डैश की भूमी का निभानी चाहिए तो कैसी भूमी का निभानी चाहिए मामी बापा को अगर बच्चा learning कर रहा है तो अग्रोन मुखी मतलब बिलकुल आगे होना चाहिए उ की पुन्रा वृति और प्रत्या स्मयरण में शिक्षारतियों को मदद करना महत पूर्ण है कि बचा जो सीख चुका है उसका डिविजन और उसको दुबारा याद करवाना क्यों महत पूर्ण है बताईए तो इसका जो आंसर है वह बी क्योंकि नई जानकारी को पूर्व ज उसके बाद हमारा है question number 24 सीखने का वह सिधान्त जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकन ये विवहार पर आधारित हैं सिर्फ हमें observation के observing जो behavior उस पर आधारित हैं तो वो सम्मंद किस से जो सिधान्त है वो किस से सम्मंदित है तो उसका जो आंसर है वह सी विवहार वादि इसे ठीक है उसके बाद है question number 25 विद्यारतियों के सीखने में जो रिक्तिया रह जाती है उनके निदान के बाद क्या होना चाहिए तो निदान के बाद हमेशा क्या होता है उप्चार होता है तो इसका जो answer है वो है उसके बाद हम question number 26 की बात करें निम लिखित मेंसे किस कथन को सीखने के लक्षन के रूप में नहीं माना जा सकते हैं पर नहीं की बात हो दिया तो सीखने के प्रक्रिया है जो विवहार में मध्यचता करती है तो यह सही है और second वाला भी सही है जो हमारे experience में घटित होती है तीसरा है वो इसका option correct है कि विवहार का अध्यान सीखना है क कि हम सिर्फ अगर behavior का अध्यान कर रहे हैं तो यह इसका जो लक्षन नहीं है सीखने का ठीक है और आना दीगम यानि कि जो हम कुछ नहीं सीख रहे हैं तो अपने प्रिवियस experience से भी सीखते हैं तो आना दीगम भी एक सीखने का हिस्सा है तो option C is correct answer question number 27 है शिप्षारतियों क आत्मनियमन डैश की और संकेत करता है तो आत्मनियमन किसकी और संकेत करता है अपने सीखने का सयम प्रेक्षन करने की उनकी योगत है कि हम जो भी कुछ सीख रहे हैं बच्चे जो भी कुछ सीख रहे हैं उसको वो खुद अब्जर्व कर पार रहा है उसको एनलीस कर पार र कि पढ़ने में कठिनाई का लक्षन नहीं है। वर्ण और शब्दों की पहचान में कठिनाई ये तो होगा। पठन गति और प्रभाव में कठिनाई तो पठ jot year देखतें भी सब्दों विचारों, को समझने में, सुसंगत वरतनी में कठिनाई तो इसका जो ऑप्शन है वो है 28 का भी यहां पर इनोंने बोला है एक वर समझे समझे आप लोग कि छोटे बच्चे होते हैं कौन सा लक्षन पठन कठिनाई का नहीं है कि पढ़ने में उनको कठिनाई आ रही है तो देखो अगर बच्चा वंड शब्द की पैच करेक्ट आंसर होगा उसके बाद है 29 क्रिस्टीना अपनी कक्षा को छेत्र ब्रह्मन पर ले जाना चाहती है तो यह सीखने की किस और संकेत करता है तो सीखने का आकलन तीक है कि मतब जो बचे ने जो भी सीख कर आए है उसका वो आकलन कर रही है तो इसका हो जाएगा कि आसि हम संचालन से बालकों में किस प्रकार के गुण विक्सित होते हैं हम बाल संसर का निर्माण करते हैं और उसका संचालन भी करते हैं कि कि किर्यानवन होता है तो उसमें वो बालकों में किस प्रकार के जो गुण है वो विक्सित होंगे यहाँ पर यह पूछा गया है तो जो 30 कोईशन है इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी. शिक्षार्तियों को लोक्तान्त्रेक प्रच्टिक्ष्चन प्राप्ट हो जाएगा. पॉर्षन नमर 41 है किंडर कार्ट और शिक्षन पद्दी के जनम दाता कौन थे? तो इसका आंसर है D, यह मैंने करवाया भी तब पिछली वीडियो में question number 32 है बाल विकास क्या है जो share development है वो एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है विकास growth एक टाम के लिए रुप जाती है बट जो हमारा development है जो विकास है वो हमेशा क्या होता है हमेशा वो चलता रहता है ठीक है question number 33 है हमारा बाल मनोवग्यान के स्थान पर ब्युक्त होने वाला शब्द है तो बाल मनोवग्यान के स्थान पर हमनों क्या यूज़ करते हैं बाल विकास सीखना विकास की प्रक्रिया है यह किसने कहाता तो यह कहाता वुडबर्थ ने और कोशन नमबर 35 जो कि हमारा आज का लास्ट कोशन है किसका मत है सभी विकास एक ही दिशा में जो सभी का विकास है वो एक ही दिशा में होता है तो यह कहाता जीन प्याजेने यह वीडियो आपके लिए helpful रहे अगर helpful रहे तो प्लीज लाइक कर देना अपने दोस्ते के साथ शेयर जरूर कर देना और नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लेना थैंक यू